आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आज की पांच बड़ी नोटिफिकेशन के बारे में, जिसमें आपके लिए इग्नू की तरफ से एक नया नोटिस भी जारी किया गया है। साथ ही हम 37th Convocation के ऊपर भी बात करेंगे कि 37th Convocation में क्या करने में ज़्यादा बेनिफिट है, यानी कि आपको Convocation ATTEND करना चाहिए या फिर घर में अपनी degree को मंगवा लेना चाहिए, क्या ज़्यादा आपके लिए सुटेबल रहेगा। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इग्नू की तरफ से जारी किए गए एक नोटिस के बारे में, जो कि सभी रीजनल सेंटर और सभी स्टूडेंट्स को एक क्लैरिफिकेशन दी गई है स्कॉलरशिप से रिलेटेड, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि this is to inform you that SSC has been receiving email letter from IGNOU's learners and some regional centers seeking clarification verification regarding UGC National Scholarship for Post Graduate Studies, यानी कि यूजीसी की जो पोस्ट ग्रेजुएट स्टडीज की स्कॉलरशिप होती है उसके ऊपर यू जो इग्नू के स्टूडेंट है और इग्नू के जो रीजनल सेंटर है वो जानकारी चाहते हैं और कुछ क्लैरिफिकेशन चाहते हैं। तो उसके ऊपर उनकी तरफ से जो जानकारी दी गई है वो दी गई है कि पोस्ट ग्रेजुएशन के जो स्टूडेंट है उसमें जो स्कॉलरशिप दी जाती है, the scholarship is available only for student who are admitted to PG degree programme through regular full time mode, यानी कि वो जो स्कॉलरशिप इस समय यूजीसी दे रही है पीजी के degree स्टूडेंट्स को, वो जो रेगुलर में है या फिर फुल टाइम की अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन की degree कर रहे हैं। अगर ऐसा कोई स्टूडेंट है जो कि ओडीएल मोड में या कॉरेस्पॉन्डेंस मोड में या प्राइवेट मोड में या पार्ट टाइम मोड में करता है तो वो एलिजिबल नहीं है इस समय जो यूजीसी की national scholarship for post graduate studies है। तो ये जानकारी दी गई है कि इसलिए इग्नू के जो स्टूडेंट है वो पोस्ट ग्रेजुएट की जो स्कॉलरशिप है degree की उसके लिए अभी एलिजिबल नहीं है। तो ये जानकारी दी गई है कि जो भी स्टूडेंट इसके ऊपर क्वेरी कर रहे थे या फिर उस फॉर्म को भरने की कोशिश कर रहे थे उनको ये जानकारी दी गई है कि यूजीसी की नेशनल स्कॉलरशिप और पोस्ट ग्रेजुएट स्टडीज जो है उसके लिए इग्नू के स्टूडेंट एलिजिबल नहीं है। अब बात कर लेते हैं 37th Convocation की कि 37th Convocation को आप ATTEND करें या फिर degree को अपने घर पे ही मंगवा लें। इसके लिए सिर्फ एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, अगर आपके पास टाइम है तो आप 37th Convocation में जा सकते हैं, वहां पर आपको degree मिल जाएगी। दिल्ली एनसीआर में एक Convocation होने वाला है जो कि मेन होगा, उसके अलावा अलग-अलग रीजनल सेंटर भी अपने-अपने तरीके से Convocation करेंगे, जिसकी जानकारी आपको आपके रीजनल सेंटर की वेबसाइट से अब कुछ दिनों के अंदर मिल जाएगी। अगर आपका जो पोस्ट ऑफिस है वो इग्नू की तरफ से जो भी आपके लिए अभी तक स्टडी मटेरियल आया है, आपकी मार्कशीट वगैरह आई है, वो आपको उसने टाइम पर पहुंचा दी है, तो इवन अगर आप घर पे भी अपनी degree मंगवाते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन आपको, आप इससे पहले अगर आपकी कोई स्टडी मटेरियल आना था वो टाइम पर नहीं पहुंचा, या आपकी मार्कशीट आनी थी वो टाइम पर आपको नहीं मिली, तो ज़्यादा बेटर है कि आप अपना CONVOCATION में जाकर ही अपनी degree को ATTEND कर ले, अपनी degree को वहीं पर से लेकर आ जाए, क्योंकि degree जो होगी आपकी अगर बाई पोस्ट भेजी जाएगी और आपका एड्रेस नहीं मिलेगा तो फिर वो वापस चली जाती है और फिर उसमें और ज़्यादा आपको झंझट का सामना करना पड़ेगा, प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। तो यही एक चीज़ आप देख लीजिए कि अगर बाई पोस्ट आपको सही तरीके से चीज़ें मिल जाती हैं, टाइम पर आपके घर में पहुंच जाती हैं, आपका एड्रेस इस तरीके का है कि कोई भी चीज़ आप मंगवाते हैं तो वो आपको मिल जाती है, तो आप अपनी जो degree है वो घर पर मंगवा सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा आपको के मन में कोई टेंशन है कि टाइम पर आपको degree मिलेगी या नहीं, या इससे पहले इस तरीके का हुआ है कि आपने कुछ मंगवाया हो या फिर आपको IGNOU की तरफ से कुछ मिलना वाला हो, कोई लेटर हो या कोई certificate हो, मार्कशीट हो और वो टाइम पर या फिर सही पते पर नहीं पहुंच पाई, तो आप CONVOCATION ATTEND कर लीजिए और वहां पर से degree आप ले सकते हैं। दोनों ही काम आप कर सकते हैं। ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने CONVOCATION के लिए हाँ भरा था वो भी CONVOCATION जा सकते हैं, और अगर आपने CONVOCATION के लिए ना भी किया था तब भी आप CONVOCATION में अगर जाएंगे तो आपको degree लेने से मना नहीं किया जाएगा, या फिर आप CONVOCATION जिस दिन हो गया उसके अगले दिन अपने रीजनल सेंटर जाकर भी degree कलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि जो आपकी degree है वो बाय पोस्ट एक दिन बाद ही भेजी जाएगी। तो इवन अगर आपने CONVOCATION ATTEND नहीं भी किया, उसके अगले दिन भी अगर आप रीजनल सेंटर जाते हैं तो आपको वहां पर से भी आपकी degree मिल जाती है। तो ये जानकारी जो है, आ, ये जो डिसीजन है ये आपको खुद से लेना है कि क्या आपके लिए ज़्यादा सूटेबल रहेगा, CONVOCATION ATTEND करना है या फिर नहीं। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और भुवनेश्वर रीजनल सेंटर की तरफ से नोटिस जारी किया गया है जिसमें IGNOU के जो वाइवा वोक है वो होने वाला है और स्टूडेंट्स का नाम और इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर MAEDU के स्टूडेंट्स के लिए दिया गया है। 23 जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। इसका जो PDF फॉर्मेट में आपको मेरे telegram channel chauhan videos और YT से मिल जाएगा, इसको आप वहां पर से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर भुवनेश्वर रीजनल सेंटर की वेबसाइट से भी आप इस पूरे नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं। तो 23 जनवरी को MAEDU का वाइवा वोक होने वाला है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।